हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? I hope कि सब बहुत अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं सेक्शन ई के क्वेश्चन नंबर 37 के सॉल्यूशन के बारे में, यानी कि सेकंड लास्ट क्वेश्चन के बारे में। अगर आपने इसे प्रीवियस वीडियो अभी तक नहीं देखा, साथ ही साथ आने वाले वीडियोस का सॉल्यूशन देखना चाहते हो तो कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे। साथ ही साथ अभी तक हमें Telegram पे ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट से हमें Telegram पे भी ज्वाइन कर लोगे। क्वेश्चन नंबर 37 क्या दिया हुआ है? Alia and Shagun are the friend living on the same street in Patel Nagar. Alia और Shagun दोनों फ्रेंड हैं और जो कि Patel Nagar के सेम street में रहते हैं। Shagun house is at the interaction of the one street with the another street on which there is a library, है ना, उनके बीच में एक library है। They both study in the same school and that is not far from the Shagun house, ठीक है, यानी कि वो दोनों क्या है कि सेम school में पढ़ते हैं Alia और Shagun, जो कि Shagun के घर से ज्यादा दूर नहीं है। Suppose the school is situated at a point O, है ना, यानी कि सपोज करो कि school जो है सिचुएटेड है ओ पॉइंट पे, यानी कि ओ पॉइंट पे आपको क्या दिख रहा है? school दिख रहा है। क्या दिख रहा है आपको? That is O point पे आपको school दिखा, ठीक है, ठीक है। Suppose the school is situated at point O, that is the origin, और वो origin है और origin का कोऑर्डिनेट कितना होता है? जीरो कॉमा जीरो, कितना होता है? जीरो कॉमा जीरो, ठीक है। Alia house is at A, है ना, ए पे क्या है? Alia का हाउस है, तो ए को हम लोग लिख देते हैं Alia हाउस। और कोऑर्डिनेट अगर Alia का लिखा जाए तो कोऑर्डिनेट कितना होगा? एक्स कॉमा वाई, यानी कि टू कॉमा थ्री, कितना होगा? टू कॉमा थ्री, ठीक है। Shagun house is at B, B पे किसका घर है? बी पे Shagun का घर है, बी पे Shagun का घर है, और Shagun का कोऑर्डिनेट निकाल दो कितना आएगा? टू कॉमा वन, कितना आ जाएगा? टू कॉमा वन, ठीक है, हाँ। And library is at C, C point पे क्या है? library है। सी पॉइंट पे क्या दिख रहा है? library आपको दिख रहा है, ठीक है। और library का कोऑर्डिनेट कितना है? That is four comma one, कितना दिख रहा है? That is, that is four comma one. ये रह रहा है कि पेंसिल मेरा चलता क्यों नहीं है, हाँ चलो ठीक है, ये सारा का सारा है। Based on the above information answer the following question, ठीक है, इस इंफॉर्मेशन के बेसिस पे आपको आंसर करना है कुछ क्वेश्चंस के बारे में, ठीक है। आ जाओ, क्या क्वेश्चन है? पहला दिया है how far is the Alia house from the Shagun house, है ना, यानी कि डिस्टेंस निकालना है आपको Alia हाउस और Shagun हाउस के बीच का, ठीक है, यानी कि ए बी निकालना है आपको, ए बी डिस्टेंस निकालना है। तो ए बी, ए बी निकालने के लिए आप फॉर्मूला लगा दोगे, क्या formula? X two minus x one, x two minus x one, इसका क्या, that is whole square, और प्लस का कितना, y two minus y one, इसका क्या, that is whole square, इसका क्या, होल स्क्वायर, ठीक है।
फिर रूट अंडर, रूट अंडर अगर हम लोग बात करें, आ, इसमें Alia, Alia के इसको ले लेते हैं एक्स वन वाई वन और इस वाले पार्ट को ले लेते हैं एक्स टू और ये ले लेते हैं Y two, X two Y two, ठीक है। तो X two minus X one यानी कि टू माइनस टू है ना, कितना हो जाएगा two minus two minus two इसका क्या होल स्क्वायर और plus y two minus y one यानी कि वन माइनस थ्री इसका क्या whole square, one minus three इसका क्या होल स्क्वायर, ठीक है। चलो अच्छी बात है। आगे आते हैं is equals to root under two minus two कितना होगा जीरो, जीरो का स्क्वायर तो जीरो होगा, ठीक है, यानी कि ये टर्म आपका जीरो हो गया और प्लस, प्लस इसको माइनस करेंगे तो ये कितना होगा माइनस टू का स्क्वायर, माइनस टू का स्क्वायर, तो रूट अंडर माइनस टू का स्क्वायर कितना होता है फोर और फोर कितना हो जाएगा टू यूनिट, क्योंकि डिस्टेंस है तो हमेशा पॉजिटिव होगा, माइनस का तो कोई सवाल उठता नहीं है। तो ए बी डिस्टेंस आपका निकल गया, ठीक है, ए बी डिस्टेंस कितना निकल गया that is two unit, ठीक है, अच्छी बात है। सेकंड में दिखा है library from the Shagun house, है ना, library का निकालना है distance from the Shagun house. Library का कोऑर्डिनेट कितना है, library का कोऑर्डिनेट है फोर कॉमा वन और Shagun हाउस का कोऑर्डिनेट कितना है टू कॉमा वन, है ना, टू कॉमा वन, ये आपको यहाँ पर क्लियर दिख रहा होगा ऊपर में, ठीक है। चलो तो इसके बीच का डिस्टेंस निकाल दो, कौन सा निकलेगा बीसी, है ना, बीसी निकलेगा, तो चलो बीसी निकालते हैं यहाँ पर, ठीक है। चलो बीसी निकालना है हमें, बीसी, बीसी के लिए अगेन फॉर्मूला क्या हो जाएगा that is x two minus x one इसका क्या होल स्क्वायर, इसका क्या होल स्क्वायर प्लस कितना हो जाएगा y two minus y one इसका क्या होल स्क्वायर, इसका भी क्या होल स्क्वायर हमें देखने को मिलेगा। तो root under, root under x two minus x one है ना, इसमें आप इसको ले लोगे क्या एक्स वन वाई वन और इसको आप ले लोगे क्या एक्स टू वाई टू, इसको क्या ले लोगे एक्स टू वाई टू, तो x two minus x one यानी कि टू माइनस फोर इसका क्या होल स्क्वायर और plus y two minus y one यानी कि वन माइनस वन इसका क्या होल स्क्वायर, तो is equals to इसको माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा माइनस टू का स्क्वायर, माइनस टू का स्क्वायर और प्लस इसका कर दोगे तो जीरो, जीरो का स्क्वायर तो जीरो ही होगा, यानी कि रूट अंडर का कितना आएगा फोर और रूट अंडर फोर कितना होता है that is two unit, कितना होता है that is two unit. Again ये डिस्टेंस निकाल रहे हैं हम लोग, तो डिस्टेंस कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता। अगर आपको लग रहा होगा कि रूट से बाहर निकला तो प्लस और माइनस दोनों में बाहर निकलेगा, बट वो माइनस का वैल्यू तो होता ही नहीं है जब डिस्टेंस हम लोग निकालते हैं तो, ठीक है, अच्छी बात है। अब आते हैं थर्ड पार्ट में। इसके थर्ड पार्ट में क्या दिया है, so that Shagun, so that for Shagun, अच्छा Shagun के लिए school is farther as compare to Alia house and library, यानी कि अभी हमने कुछ डिस्टेंस निकाला था, है ना, जैसे Alia हाउस का, अ, Alia house from the Shagun house A B हमने ऑलरेडी निकाल रखा है, है ना, ए बी हमने ऑलरेडी निकाल रखा है, और उसके साथ साथ हमने क्या लिखा है कि library का Shagun हाउस से, ठीक है, यानी कि ए बी और बी सी ना, ए बी और बी सी दो दो यूनिट हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं कि ये जो हमें दिया है Shagun का Alia हाउस, वो हमारे पास क्या है, ए बी, और ए बी का वैल्यू हमें दिया हुआ है टू यूनिट, है ना, टू यूनिट। इसके ब्रैकेट में मैं लिख दे रहा हूँ Alia, Alia house from Shagun house, from Shagun house, ठीक है, समझ गए, समझ गए क्या हो रहा है। फिर उसके साथ साथ बीसी, बीसी भी आपका कितना आया था, टू यूनिट, है ना, ये भी अभी आपने निकाला टू यूनिट। ये आप क्या लिख दोगे, ये आप लिख दोगे Shagun house, library from Shagun house, है ना। तो ये library है तो इसका लिख दोगे library from, library from कहाँ से, that is Shagun house, ठीक है सर, ठीक है, लिख दिया। अब school के लिए, है ना, यानी कि Shagun और school के बीच का डिस्टेंस आपको निकालना होगा, तो school का कोऑर्डिनेट आपको पता होना चाहिए। school का कोऑर्डिनेट में भी था जीरो कॉमा जीरो, है ना, जीरो कॉमा जीरो। एक बार देख लिया जाए, एक बार देख लेते हैं school का कोऑर्डिनेट कितना था, बिल्कुल, है ना, origin पे था, तो यानी कि जीरो कॉमा जीरो हमें देखने को मिल रहा है। तो सिंपल फॉर्म में आप निकाल दोगे Shagun, है ना, Shagun, Shagun कहाँ पे थे, Shagun, Shagun पॉइंट बी पे था ना, Shagun बी, हाँ। तो ओबी निकाल दो, ओबी डिस्टेंस आप निकाल दो, ओबी डिस्टेंस कितना आता है, तो चलो निकाल देते हैं, हम लोग निकालते हैं ओबी डिस्टेंस, ओबी डिस्टेंस, ठीक है। ओबी डिस्टेंस के लिए अगेन क्या होगा, X two minus X one, इसका क्या होल स्क्वायर, और प्लस, प्लस क्या Y two minus Y one, इसका क्या होल स्क्वायर। Shagun का कोऑर्डिनेट कितना था, तो Shagun का कोऑर्डिनेट हमें देखने को मिला था, school का तो origin था जीरो कॉमा जीरो, ठीक है, ये तो origin पे था, और Shagun था शायद टू कॉमा वन, एक सेकेंड देख लेते हैं, हाँ टू कॉमा वन, Shagun था टू कॉमा वन, हाँ टू कॉमा वन, ठीक है, है ना। Shagun का जो था वो था कितना, two comma one, two comma one, ठीक है। तो आ जाओ, इसका वैल्यू भी हम लोग फटाफट से फाइंड आउट कर लेते हैं। तो कितना आएगा, root under X two minus X one, है ना, X two minus X one, X two minus X one, यानी कि ये हो गया आपका एक्स वन वाई वन, और ये हो गया आपका कौन सा, एक्स टू वाई टू। तो टू माइनस जीरो, तो यहाँ पर कितना हो गया टू माइनस जीरो, इसका क्या होल स्क्वायर, और plus Y two minus Y one, यानी कि वन माइनस जीरो, इसका क्या होल स्क्वायर, इसका क्या होल स्क्वायर। तो रूट अंडर टू का स्क्वायर कितना हो गया फोर, और वन का स्क्वायर कितना हो गया वन, तो रूट अंडर कितना देखने को मिला, रूट अंडर फाइव, जो कि कितना होता है टू पॉइंट टू, है ना, टू पॉइंट टू यूनिट आपको देखने को मिलेगा। तो इससे क्लियरली आपको दिख रहा है कि school का डिस्टेंस जो है, है ना, Shagun के घर से school का डिस्टेंस जो है वो ज़्यादा है compare to Alia house and library. तो यहाँ पर आप लिख दोगे, यहाँ पर आप सिंपल फॉर्म में लिख दोगे कि सिंस, सिंस, है ना, सिंस क्या लिख दोगे कि O B, O B is greater than, O B is greater than, greater than A B and B C, है ना। ओ बी जो है वो बड़ा है किससे, ए बी और बी सी के कंपेयर में। तो इस बेसिस पे, तो इस बेसिस पे आप लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो कि फॉर Shagun, फॉर Shagun, है ना, school O, for Shagun school जो कि कहाँ पे है, ओ पॉइंट पे है, ठीक है, is farther, is farther than, than Alia house, है ना, ये आपको वहाँ पर मेंशन करना होगा, ठीक है, then Alia house and library, and library, ठीक है। तो इस टाइप से अगर आप लिख देते हो आपको पूरे के पूरे मार्क्स जो है वो प्रोवाइड कर दिए जाएँगे। आ जाओ इसके और पार्ट में भी एक क्वेश्चन है, हालाँकि अगर आपने इसको कर रखा है तो और वाले पार्ट तो आप एग्जामिनेशन में नहीं करोगे, बट हम तो सारा सॉल्व करेंगे, ठीक है। So that Alia house, Shagun house and library is, uh, library for an isosceles right triangle. तो ऐसा करते हैं कि इसको यहाँ से कॉपी करते हैं, इसको यहाँ से हम लोग कॉपी करते हैं, एक सेकंड रुक जाओ, इसको यहाँ से ऐसा कॉपी मार लेते हैं, कॉपी, ठीक है। अब आ जाओ इसको यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं ताकि हम लोग आराम से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें, ठीक है। चलो हाँ ठीक है, चलो ठीक है। अब चलो इसको सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं आराम से। So that Alia house, Shagun house and library, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग सपोज करते हैं कि यहाँ पर ए पॉइंट है, यहाँ पर बी पॉइंट है और यहाँ पर सी पॉइंट है, कुछ इस टाइप के। ये ए है, ये बी है और ये हमारा सी है, ठीक है। तो Alia हाउस आपको दिया हुआ है टू कॉमा थ्री, है ना, टू कॉमा थ्री। उसके साथ साथ बी Shagun का घर का दिया हुआ है टू कॉमा वन, ठीक है, टू कॉमा वन, चलो ठीक है। और उसके साथ साथ सी पॉइंट पे क्या था, library, और library का भी कोऑर्डिनेट आपको दिया है कितना, four comma one, four comma one, ठीक है। तो इस बेसिस पे अगर आप देखो तो आप ए बी डिस्टेंस ऑलरेडी निकाल रखे हो जो कि आया था टू यूनिट, बोलो आया था कि नहीं आया था? हाँ सर आया था। बी सी डिस्टेंस भी आपने निकाल रखा था, ये कितना आया था, टू यूनिट आया था, है ना, टू यूनिट आया था, है ना। तो इस बेसिस पे आपको क्लियरली दिख रहा है कि ये isosceles triangle तो है, दो साइड इसका सेम तो आपको दिख रहा है, बट ये राइट एंगल ट्राइंगल है या नहीं है इसको हमें चेक करना होगा। तो उसके लिए हमें एसी डिस्टेंस निकालना होगा। क्या निकालना होगा, एसी डिस्टेंस निकालना होगा। और एसी का फॉर्मूला क्या होगा, x two minus x one, यानी कि फोर माइनस टू, ठीक है, इसका होल स्क्वायर, और plus y two minus y one, यानी कि one minus three, one minus three इसका क्या होल स्क्वायर।
ठीक है, इसका क्या होल स्क्वायर, तो ये करोगे फोर माइनस टू कितना होगा टू, टू का यहाँ पर कर दोगे आप स्क्वायर और प्लस यहाँ पर भी होगा माइनस टू, माइनस टू का कर दोगे स्क्वायर तो कितना हो जाएगा, दोनों हो जाएंगे फोर, यानी कि हो जाएगा फोर प्लस का फोर, यानी कि आ जाएगा रूट अंडर एट, और रूट अंडर एट कितना हो जाएगा that is two root two, कितना हो जाएगा बताओ टू रूट टू, ये आपको देखने को मिलेगा। इतना क्या यूनिट, इतना क्या यूनिट। अब क्योंकि इसको isosceles आपने प्रूव करना है, राइट ट्रायंगल प्रूव करना है, तो राइट ट्रायंगल के लिए आपको प्रूव करना पड़ेगा कि ए सी स्क्वायर है ना, यहां पर लिख देते हैं for right triangle, for right triangle, right triangle के लिए आपको प्रूव करना होगा क्या, A C square is equals to A B square plus B C square, है ना। तो for right triangle, for right triangle A C square is equals to क्या होगा, A B square, A B square और प्लस का कितना, that is B C square, plus का कितना बी सी स्क्वायर, ठीक है। तो चलो ए सी कितना आया था, अभी निकाला था आपने टू रूट टू आया था, इसका क्या square is equals to A B कितना था टू, टू का square is equals, sorry equals to नहीं प्लस होगा ना, प्लस बी सी भी कितना आया था टू आया था, टू यूनिट, इसका square two four, four into two कर दोगे यहाँ पर इज इक्वल्स टू यहाँ पर फोर आ जाएगा प्लस फोर आ जाएगा, यानी कि एट इक्वल्स टू एट आ गया। तो इस बेसिस पे, इस बेसिस पे आप लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो कि hence it is, it is isosceles right triangle, isosceles right triangle, ठीक है, ये isosceles right triangle आपको देखने को मिलेगा। I hope कि सारा का सारा पार्ट आपको एकदम क्लियर फॉर्म में समझ में आया होगा। अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले लोगे, ठीक है, फिर उसके बाद इस पार्ट का आप स्क्रीनशॉट ले लोगे, ठीक है, फिर आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लोगे, ठीक है, फिर उसके बाद आप फर्दर इन दोनों का भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। देन आई होप कि ये पार्ट आपको एकदम क्लियर फॉर्म में समझ में आया होगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, है ना, क्वेश्चन नंबर 38 और लास्ट क्वेश्चन के सॉल्यूशन के साथ। तब तक के लिए अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। All the very best for your upcoming examination.